हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, जानने वाले हैं, सीखने वाले हैं कि अगर आप प्लास्टिक वाली टर्न टेबल यूज़ करते हैं तो वो आपको यूज़ बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि मैम क्या प्लास्टिक वाली टर्न टेबल लेनी अच्छी है, पर बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि देखिए आपकी लाइन जो है ना वो बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं आने वाली है, क्योंकि बिल्कुल अच्छे से टर्न ही नहीं होता, घूमता ही नहीं है। तो आपको नॉर्मली जो फाइबर वाली आती है वो ले सकते हैं और एक और हार्ड मेटल की आती है आप वो ले सकते हैं। वो बहुत ही ईजिली स्मूथ आपको बिल्कुल राउंड टर्न होती है। फिर उसके बाद मैंने एन वन नोज़ल लिया है, उससे मैं बना रही हूँ एक डिज़ाइन। तो वो डिज़ाइन बनाने के लिए आपको मैंने सबसे पहले एक बड़ा रोज़ बनाया है, फिर छोटा रोज़, फिर उससे छोटा रोज़ ऐसे बनाया है। फिर एन वन नोज़ल से ही आपको छोटे छोटे से स्टार बनाने हैं और पूरा ऊपर से नीचे तक आपको ऐसे लेके आना है, पूरा राउंड नहीं करना है। फिर मैंने ऊपर वाले जो हमने स्टार बनाया ना उसको डबल लाइन दिया है ताकि पूरा एकदम एक बराबर आपकी डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत दिखे। तो ये देखिए मैंने इसे कर दिया कंप्लीट। फिर मैं नीचे भी उसी से कर दूँगी, ये उसी एन वन नोज़ल से ही मैं नीचे की डिज़ाइन भी कंप्लीट कर रही हूँ। बट इसके अंदर भी मैं एक और डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, मीन्स एन वन नोज़ल के बाद एक leafnozzle से भी डिज़ाइन बनाऊँगी। फिर ऊपर मैंने बना लिया है तीन फ्लावर, सिर्फ स्टार ही बनाया ऊपर आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है। फिर लीफ मैंने लिया, तो लीफ आप नॉर्मली क्या कैसे बनाते हैं, आप सिर्फ सीधा सीधा ही लीफ बनाते हैं, बस इसमें मैंने थोड़ा सा टेढ़ा लीफ बनाई है देखिए, और देखने में ना कुछ अलग तरह का लीफ दिखाई देगा, तो आप ऐसे भी बना के ज़रूर ट्राई करिए। फिर उसी leafnozzle से मैंने बताया था ना कि मैं नीचे भी बनाने वाली हूँ, तो ये देखिए कुछ ऐसा दिखेगा और बनने के बाद सच में बहुत ही खूबसूरत कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही प्यारा लगता है। तो आप ऐसे बनाकर ट्राई करिए और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिए और हर बार कुछ नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो ये देखिए लीफ मैंने ना पूरा बना लिया है और आपको ये भी देखना है डिज़ाइन बनाते वक्त ये सोचना है कि कहाँ पर मैं क्या बनाऊँगी तो देखने में खूबसूरत लगे, क्योंकि आपको केक को बहुत ही प्यारा बहुत ही सुंदर बनाना होता है, अच्छे से सजाना होता है, तो देख के कहीं छूट तो नहीं गया फ्लावर, ये सब चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखना है। तो ये देखिए हो गई आपकी फ्लावर कंप्लीट। मैंने ऊपर से शुगर बीड्स भी लगा दिया वाइट कलर का, और इसकी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आपने नहीं देखी तो आप ज़रूर देखिए। फिर मैं कर लेती हूँ स्प्रे, तो इस स्प्रे को बोलते हैं सिल्वर फूड स्प्रे, तो आपको इसी से स्प्रे कर देना है और बहुत अच्छी सी शाइन आ जाएगी आपके केक में। तो हो गई आपकी केक रेडी। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लेकर आते हैं, कुछ नया सीखते हैं। So thanks for watching, bye bye.